ठीक है आणि तो फोटो पूरी।
नहीं, ये संभव ये तो बचपन से ही शौक था और मेरे परिवार में भी संगीत है और मेरी जो वाइफ हैं वो भी she is also very good singer. तो ऐसे सब माहौल की वजह से संगीत से हम जुड़े हुए थे। और अभी क्या है, एक डॉक्टर प्रोफेशन है, इसमें थोड़ा स्ट्रेस तो रहता ही है, फिर एक बीइंग ए सुपरिटेंडेंट भी मेरा थोड़ा वर्क प्रेशर भी रहता है। तो मैं सोचता हूँ कि भाई संगीत अगर आधा एक घंटा भी अगर इसको प्रैक्टिस कर ली जाए या सुन लिया जाए तो काफ़ी क्या है कि रिलैक्सिंग है, ऐसा मेरा मानना है। हमारा प्रोफेशन जो हमने चुना है वो सेवा भाव के लिए ही है, इसमें नौकरी के सिवाय हमारा इसमें सेवा भी जुड़ी रहती है। तो सारे जितने भी पेशेंट्स हैं वो उनको ये समझना चाहिए कि डॉक्टर कभी भी उनके साथ में मिसबिहेव नहीं करेगा और कभी भी उसको गलत राय नहीं देगा। उसको ट्रस्ट करना चाहिए हम लोगों के ऊपर। हो सकता है हम बहुत बिजी हैं, किसी वजह से हम किसी मरीज़ को एकदम नहीं देख सकते हैं, तो क्या बहुत जो जल्दबाजी करने के बाद में थोड़ा वो पेशेंट इरिटेट हो जाते हैं, गुस्सा करते हैं और आपस में कोई झगड़े के ऊपर भी उतार हो जाते हैं। तो मेरा तो यही संदेश है आम पब्लिक के लिए कि भाई डॉक्टर कभी भी आपको गलत राह नहीं देगा और कभी भी आपको अवॉइड नहीं करता, उसके लिए मरीज़ सब बरोबर होते हैं।
देखिए, पेशा कोई सा भी हो, अगर उसमें संगीत और कला का पक्ष अगर है तो तनाव से मुक्त रहा जा सकता है और उसके लिए कई तरीके हैं। संगीत सुनना, संगीत गाना है या कविता है, साहित्य है, पेंटिंग है, चित्रकारी है, इस तरह की कई सारी चीज़ें की जा सकती हैं।
तालमेल कैसे बिठाते हैं आप?
मैं मूल रूप से मेडिकल कॉलेज में हूँ तो दो बजे बाद अमूमन मैं फ्री हो जाता हूँ, तो मुझे काफ़ी समय मिलता है इस तरह की अभिरुचियाँ पूरी करने का। जब मैं नौवीं दसवीं में था तब से ही साहित्य से है। स्कूल की लाइब्रेरी में जाता था, उन दिनों जो प्रेमचंद के नॉवेल्स थे, गोदान है, रंगभूमि, कर्मभूमि, उन सभी का अध्ययन किया। और भी दूसरे हैं, सुमित्रा नंदन पंत हैं, महादेवी वर्मा हैं, मैथिली शरण गुप्त हैं। तो ऐसे करते करते लेखन शुरू हुआ और बाद में गज़लों की तरफ रुझान हुआ।